हिमाचो सरकार ने कॉरिंटीन को लेकर नए दिशा निर्देश जारी किये हैं ये नए नियम के तहट राजे में आने वाले प्रवासी मजदूरों को सीधे कामगरों के पास धीश दिया जाएगा और साथी उचन साथानियों का पालन करते होई तुरंत काम शुरू किया जाएगा श्रिलंका में भारती उच्छ योग ने कहा कि वंदे भारत मिश्चन के तीसरे चरण के तैश श्रिलंका में फसे भारती नागरे कोग की वापसी विशेश एयर इंडिया की उडान से होगी एक्टर सुश्यान सिंग राशबूत अब इस दुनिया में नहीं रही उन्होंने कल मुंबई में अपने फ्लैट में फांसी लगाकर आतम हत्या खली आज उनका मुंबई में अंतिम सस्कार किया जाएगा राजेद्वारा संचरेत तेल विपनन कंपनियों ने लगातार नौई बिन यानि आज पेट्रोल और डीजल की कीमत में वृद्धी की है दिल्ली में 48 पैसे की बड़ोतरी के बाद पेट्रोल अब शिरत्तर दिशामरों 36 रुपए प्रती लीटर हो गया है पर्षिम और सेंटर रेल्वे ने मुंबई में आज से लोकल जुएनों को शुरू करने का अलान कर दिया है उन्होंने कहा कि ये सेवा सिरफ अवश्यक सेवाओं से चुड़े लोगों के दिये होगी युके में बीते 24 गंटे में 36 और कोविड-19 से प्रभावित मरीजों की मौत हो गई है इसके साथ ही अब मौतों का कुल अंकड़ा 44,698 तक पहुँच गया है जारखन में करोना के 37 मामले सामने आए जिसके बाद राज्य में कुल मामलों की संक्या 1761 हो गई पूरे गुजराद में भुकम के जटके महसूस किये गए रेक्टर स्केल पर भुकम की तीवरता 5.5 आंकी गई हैदरबाद की गांधी अस्पताल में भड़ती करोना वाइरस का संदग्द मरीज 15 दिनों से गाइब है संदग्द मरीज के परिवार ने इसका दावा किया है दुनिया भर के साथ साथ पंच्वाप के अलग लग जिलों में लगातार करोना के बढ़ रहे प्रभाव के मद्दे नजर कैप्टन सरकार द्वारा तालाबंदी के बाद आज बजार खुलते ही लोगों की आमद में इजाफा देखने को मिला परन्तो इस दोरान लोगों द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग की जपकर धर्चिया उड़ाई गई